नमश्कार एन वेलकम तो धर्मा लाइव। पंचांग जिसके बारे में चार्चा कर लेते हैं तो आश्वन माह में कृष्ण पक्ष की नौ मीत थी है और चंद्र देउता मित्षुन राशी में रहेंगे यानि की राशी चक्र की तीसरी राशी में रहेंगे तो इसी को आधार मानकर आपका राशी पल तयार किया गया है बाकी 17 तारिक को कन्या संक्रांती हो चुके है यानि सुरी देउता कन्या राशी में आ चुके है और अब 24 तारिक को शुक्र देउता कन्या राशी में जाएंगे तो ग्रहों की चाल बदल रही है इसलिए ऑक्टूबर का महीना बहुत ही खास है आपके जीवन पे बहुत सा करियर की बात की जाए तो आज के दिन करियर के मामले में आपको जो है थोड़ा सोच समझ कर चलने की ज़रूरत है गुस्सा कम दिखाएगा नहीं तो आज के दिन आपके गुस्से की वज़े से काम खराब हो सकता है स्टुडेंट्स को टाल मटोल करने से बचने की ज़रूरत ह बात करें रिष्टों की तो आज के दिन रिष्टों में नयापन आएगा लेकिन आज के दिन पार्ट्नर से उनकी कोई भी उनकी कमियां गिनाने से बचने की जरूरत है ग्रहिनियों को आज खाने-पीने के चीजों पर धियान देने की जरूरत है, सेहत भी गड़ सकते हैं और वो भी खाने-पीने की चीजों से ही, तो वहां खोड़ा ध्यान देज़ेगा बाकी हल्थ के मामले में आज के दिन स्वास्त में बदलाव आएगा तो जब भी कोई छोटी सी चीज आपकी बॉडी में चेंज होती है तो रंत डॉक्टर से कंसल्ट किया करें बात करते हैं पैसो की तो आज के दिन खर्चा बढ़ने वाला है महा उपाई क्या है तो दिन को बहुत अच्छा बनाना चाहते हैं कोशिश कीजेगा कि आज के दिन किसी गरीब को एक वक्त का खाना जरूर खिलाएं आपके लिए लगी कलर की बात की जाए तो वो है ग्रीन लगी नंबर की बात की जाए तो है टू और भाग स्थार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साढ़ी तीन स्टार करियर की बात करते हैं आज के दिन कहीं जाना हो सकता है काम बनेंगे आपके आज के दिन वर्क प्लेस पे लोगों का साथ भी मिलेगा रिष्टों की बात करें तो फैमिली के साथ तो रिष्टे अच्छे हैं लेकिन पार्टनर के साथ अन्बन होने की संभाव ना है तो वहाँ अपनी बोली अपनी बुद्धी विवेक का स्तमाल कीज़े ग्रहिनियों की बात की जाए थोड़ा ध्यान से क्योंकि आज के दिन कोई आपकी बात का बतंगड बना सकता है हेल्थ और पैसों के मामले में जितना ध्यान से चलेंगे उतनी चीज़े आपके अप्वाडिंग रहेंगी बात कर लेते हैं महा उपाई की तो दिन को बहुत अच्छा बनाना चाहते हैं तो हल्दी का टीका माथे पर जरूर लगाएगा आपके लिए लखी कलर आज येलो है लखी नंबर की बात की जातो है फाइव और भाग स्टार की तौर पूर मैं आपको दूंगी पांच में से तीन स्टार मिथुन राशी आज आप ही के राशी में चंदर देउता रहने वाले हैं तो बहुत ही खास दिन है आपके लिए आप जो भी काम अभी तक आपने किया है उसका फल आज आपको मिल सकता है अच्छा रिजल्ट मिलेगा लेकिन एक चीज जो आपको ध्यान में रिष्टों की बात करते हैं आज के दिन तालमेल बदलने वाला है यानि कि आप देखेंगे जिसे आप घर में इसदादा पसंद नहीं करते थे आज वह आपकी तारीफ करता नजर आएगा वहीं पार्टनर भी आज आज आपको उसका एक अलग ही अंदाज अलगी साइट द प्लेश हो सकता है कोशिश कीजिए जो है बीच बचाओ करें यानि कि सब चीज शांती से सुलजाने की बात करते हैं हल्थ की आज जीब ही आँख से रेलेटिट कुछ लोगों को इशूज हो सकते हैं ध्यान देने की जरूरत है वहीं बात करें अगर पैसों की तो आज के द की जाए तो है बन और भागिस्तार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साधी तीन स्टार करकराशी करियर की बात करें आज के दिन करियर के मामले में न्यू ऑपरचुनिटीज मिलेंगी यानि नए नए काम आपको मिल सकते हैं नए खास चीज़े होंगी व्याप आज किसी से भी गुसे में बात करने से बचना है बात करते हैं रिष्टों की तो आज के दिन नए रिष्टे बनने की संभावना है कुछ नया हो सकता है फैमली में किसी की एंट्री हो सकती है जो सिंगल लोग है आज आपकी लाइफ में कोई इंटर करने वाला है वहीं जो कोशिश कीज़ेगा पार्टनर की चीज़े जो उनको पसंद है वो ला कर दें इससे रिष्टे में तालमील और मजबूत हो जाएगा बात करते हैं ग्रहिनियों की तो आज के दिन पती के साथ कहीं बाहर जाना संभा होए हेल्थ और पैसो के मामले में दिन ठीक ठाक महा उपाई क्या है तो दिन को बहुत उच्छा बनाना चाहते हैं तो आज सुरे देवता की पूजा जरूर कीज़ेगा लखी कलर आपके लिए आज ग्रीन है लखी नंबर की बात कीजा तो है टू और भागस्तार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साढ़े तीन स सिंह राशी करियर की बात करें आज के दिन करियर के मामले में सिंह राशी वालों को अच्छा रिजल्ट मिलेगा आज के दिन सीनियर्स बॉस मैनेजर का साथ मिलेगा बिजनस करने वालों को आज के दिन कोई नई डील होने जा सकती है यानि किसी नई डील में आप हांद डा की बात शेर करेंगे काम की बाते भी आज पार्टनर से आप डिसकस करते नजर आएंगी गुरहिनियों की बात की जाए तो आज के दिन माई के पक्षते कोई आपको खबर मिल सकती है जिसके बारे में आज आप सुनके उदास हो सकती है किसी से कहा सुने भी हो सकती है तो कोशि दिन बडो के आशरवाद से दिन की शुरुवात कीजिए लखी कलर आपके लिए आज ग्रीन है लखी नमबर की बात कीजा तो है वन और भागस्तार के तौर पर मैं आपको दूगी पांच में से तीन स्टार कन्या राशी बात करते हैं करियर की सप्ता की शुरुवात है तो काम की अधिकता रहेगी आप पे लेकिन साथ ही साथ आज के दिन कोई helping hand भी आपको मिलने वाला है काम में कुछ नया भी हो सकता है बिजनसमैन लोग जो की लकडी से related काम करते हैं ध्यान रखेगा आज के दिन कोई आपको चूना लगा सकता है घाटा होनी की संभावना है तो थोड़ा ध्यान से बात करते हैं रिष्टो की तो आज के दिन माता पिता के आशिरवाद से चीजे बनेंगी सुलजेंगी अच्छी चीजे होने वाली है यानि बड़ों का आशिरवाद उनका साया आपके उपर रहेगा वहीं बात कर ले अगर ग्रहिनियों की तो थोड़ा ध्यान से क्योंकि आज के दिन आप हर चीज में कमिया ढूंती नजर आने वाली है इरिटेटेड रहेंगी तो अपने नेचर पर कंट्रूल कीजे सुबह सुबह योग वयायाम कर लीजे मूड एकदम ठीक रहेगा बात क के लिए लगी कलर वाइट है लगी नंबर की बात की जातो है तूर भागस्तार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साढ़े तीन स्टार तुलाराशी बात करें करियर की तो आज के दिन करियर के मामले में तुलाराशी वालों को अच्छा रिजल्ट मिलेगा की आप से दूर भागेंगे तो वहां थोड़ा ध्यान देना है कहां कमी रह गई यह जानने की कोशिश कीजिए और ज्यादा चीजों के लोड मतलिया कीजिए यानि ज्यादा टेंशन ओवर थिंकिंग करने से बचना है रहिनियों की बात करें आज के दिन शाम के समय अपनी महिला मंडिली के साथ आप कहीं बैठ सकती है मन लग सकता है धार्मिक चीजों में इंवाल्व होंगी हेल्थ की बात की जाए तो गले का खास ध्यान रखने के ज़रूरत है गले से रिलेट इशूज हो सकते हैं पैसों के मामले में आज के दिन सोर्स ओफ इंकम बढ़ेगा करियर की बात करें आज के दिन करियर के मामले में अच्छा रिजल्ट मिलेगा स्टुडेंस को ध्यान देना है क्योंकि आज के दिन आपके काम बिगड सकते हैं लापरवाही नहीं बरतनी है बिजनसमैन लोगों को भागे का तो साथ मिलेगा ही साथ ही साथ ही साथ महनत का भ लेकिन दिन ढलते जलते चीजे ठीक भी हो जाएंगी ग्रहिनियों की बात करते हैं आज के दिन अपनी गुसे पे अपनी भावनाओं पे कंट्रोल रखने की जरूरत है क्योंकि एमोशन जादा दिखाएंगी तो लोग आज वीक समझ लेंगे आपकी कमजोरियां आप ही को गि चीज लेकर आ सकते हैं जिस पर पैसा खर्चा जरूर होगा महाउपाई क्या है तो दिन को बहुत अच्छा बनाना चाहते हैं तो आज के दिन गाए को रोटी जरूर खिलाएगा लगी कलर वाइट है लगी नंबर की बात की जाए तो है फाइव और भाग स्थार के तौर प लेकिन जिन लोगों ने अभी-भी काम की शुरूगात की है लापर वाही दिखाने से बचुएगा रिष्टो की बात कर ले आज के दिन टोका टाकी जादा होगी घरवालों की तरफ से पार्टनर जिनके हैं यानी चाहे लव पार्टनर हो या लाइफ पार्टनर हो आज उन स्वांसिक शांती सुकून मिलेगा बात करते हैं हेल्थ की स्वास्त का धियान रखेगा क्योंकि आज के दिन थकान आप पेहावी दहेगा दिन की शुरूआत बहुती थकान से होने वाली है काम में मन नहीं लगेगा मेडिटी अशन करें ये सबसे अच्छा इलाज है अपन थकान को दूर करने का अपने माइंट को एक्टिफ करने का बाकि पैसो की बात कर ली जाए तो आज इन्वेस्टमेंट या सेविंग के मामले में आप ध्यान देने वाले हैं महा उपाई क्या है तो दिन को बहुत अच्छा बनाना चाहते हैं तो आज कोशिश कीजेगा कि शिव जी की पूजाज जरूर करें आपके लिए लगकी कलर वाइट है लगकी नंबर की बात की जाए तो है टू और भाग स्टार के तौर पर मैं आपको दूँगी पांच में कि आज के दिन आप बहुत ही जादा निराश हताश महसूस करने वाले हैं तो हिम्मत नहीं हारनी है बिजनसमेन लोगों को एक सला महिलाओं से बहस करने से बचिएगा आज उनकी जितनी इज़त करेंगे लग उतना सपोर्ट करेगा बाकी बात करें अगर रिष्टों की तो अपने गलतियों को सुधार सकें तो आज के दिन आपको कोई ज्यादा पसंद आने वाला है अगर अगर मैरेड हैं तो इन चीजों पर थोड़ा कंट्रोल कीजे बाकी जो सिंगल है आज के दिन आप अपनी चहल कदमी में आप जो इधर उधर चीजों में मल लगाते नजर ग्रहिनियों की बात की जाए तो थोड़ा ध्यान से क्योंकि आज के दिन जो है आपकी सिहत बिगड़ सकती है पैसो के मामले में आज के दिन जो है खर्चा बढ़ने वाला है महा उपाई क्या है तो दिन को बहुत उच्छा बनाना चाहते हैं तो आज के दिन ओम नमश्वाई का यथा संभाव जाब कीज़े आपके लिए लगी कलर आज ग्रीन है लगी नंबर की बात की जाए तो है टू और भाग स्टार के तौर पर मैं आपको दूँगी पांच मे प्राशी वालों के लिए दिन कुछ खास नहीं है काम का बोज रहेगा और आज आप किसी से जो है आपकी कहा सुनी यानि लडाई होने की नौबत तका सकती है यानि कि आज के दिन किसी से बहुत ही आप इरिटेटेटेड फील करेंगे वर्क प्रेस और आज कोशिश करनी है अपने आपको करने की बिजनस मैल लोगों को एक सला कि आज के दिन जो है कोई भी काम बिना सोचे वचारे नहीं करना है क्योंकि काम बगडने के डील बिगडने की लेन दिन कर रहे हैं तो वहाँ भी डील करने जा रहे हैं तो वहाँ भी हर जग सावधानी बरतियेगा हलके में किसी चीज को मत लीजेगा रिष्टों की बात करें आज के दिन पार्टनर के साथ तालमेर अच्छा है लेकिन जादा समय नहीं दे पाएंगे आप अपनी ही चीजों में उल्जे रहेंगे ग्रहिनियों की बात की जाए तो थोड़ा ध्यान से क्योंकि आज के दिन पती की अघर में किसी मेल मिंबर की सिहत बिगड़ सकती है बाकी पैसों के मामले में आज के दिन मालक्षमी का अशिरवाद रहेगा महा उपाई क्या है तो दिन को बहुत उच्छा बनाना चाहते हैं तो आज के दिन हनुमान चालेसा का पाठ जरूर कीज़ेगा लकी कलर आपके लिए आज ग्रीन है लकी नमबर की बात की जाये तो हिथ्री और भागस्तार के तौट पर मैं आपको दूँगी पाँच मेंसे साढ़ह दीन स्टार करियर की बात करें तो आज के दिन करियर के मामले में मीन राशी वालों को अच्छा रिजल्ट मिलेगा लेके नाज के दिन जो है जादा लालच में आकर कोई भी डिसिजन लेने से बच्चने की जरूरत है लालच मन दिखाईएगा रिष्टो की बात करें तो आज ननिहाल पक्षते किसी से बाच्चीत अच्छी हो सकती है वहीं दूर के रिष्टदार की आज कॉल आएगी पार्टनर्स जो हैं आज के दिन कोशिश करनी है थोड़ा एक दूसरे का ध्यान देने की एक दूसरे की जरूरतों को पर ध्यान देने की बाकी बात करें ग्रेहनियों की सोच समझ कर कोई भी आज फैसला लीजेगा क्योंकि आज आज आपके द्वारा लिए गए फैसले आपकी लाइफ पही नहीं आपकी फैमली के लाइफ भी जादा बड़ा इंपेक्ट दिखा सकते हैं हेल्थ की बात करें आज के दिन बॉडी पेइन या फिर कुछ ना कुछ ऐसा चेंज होगा जो आपके पूरे दिन को खराब कर सकता है तो हेल्थ को अज प्रायर्टी देनी है एकसरसाइज और योग से दिन की शुरुवात कर लीजे सारी चीज़े बालेंस ट्रहेंगे बाकी साथ कर अगर पैसो की तो आज के दिन खर्चा जादा नहीं होने वाला है महा उपाई क्या है तो दिन को बहुत अच्छा बनाना चाहते हैं तो आज कोशिश कीजिए कि महिलाओं का अशरवाद लीजे आपके लिए लगी कलर की बात की जाए तो है वाइट लगी नंबर की तो हित्री और भागस्तार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साधी तीन स्टार तो जाना हमने कि आज का दिन सभी बाराराशी वालों के लिए कैसा रहेगा बाकी आज जो है वो है 19 तारीक यानि कि आज पित्र पक्षमी अगर हम देखे तो नौमीत थी है आज क शुब माना जाता है बाकी आज शिव जी का दिन है तो कोशिश कीजिए कि यथा संभाव ओम नमा श्रवाइका जाब करें तो फिलाल इतना ही मिलती हूं कल तब तक हांसते रहें मुस्कुराते रहें किसी का दर्मा दुखाई और देखते रहें धर्मा लाई नमस्कार